Hey guys, motor vlog India की एक और नई मस्त वाली वीडियो में आप सभी भाई लोगों का स्वागत है। कैसे हैं मेरे भाई लोग? I hope आप लोग सबको ही बढ़िया होंगे गाइस, फुल ऑन मज़े कर रहे होंगे। और आज की जो वीडियो ना गाइस, काफ़ी स्पेशल वीडियो है। यहाँ पर आज हम लोग बात करेंगे ADAS के बारे में, जो कि है एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम, जो कि अभी आपको tata harrier और tatasafari में देखने को मिल रही है। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे ना कि यहाँ पर आपको क्या क्या सेफ्टी में फीचर्स देखने को मिल जाएंगे और क्या क्या आपको कन्वीनियंस फीचर मिल जाएगा, जो कि आपको day to day daily drive में आपको हेल्प कर सके, आपके राइड को यानी आपके ड्राइव को ईजी कर सके। तो वीडियो शुरू करते हैं गाइज, आप लास्ट तक देखना इस वीडियो को, और आपको ना कोई भी ऐसा चीज़ नहीं होगा ना जो आपको पता नहीं चलेगा कि हाँ इस ADAS में आपको ये फीचर देखने को मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। तो पहला फीचर की बात करते हैं गाइस, तो वो है फ्रंट कोलिजन वार्निंग। फ्रंट में इसमें क्या है ना गाइस, जैसे आप किसी पर्टिकुलर स्पीड में चल रहे हैं और आपके सामने कोई व्हीकल जा रही है, उसकी स्पीड आपको पता नहीं चल रही है, लेकिन अचानक से वो ना रुक गई, तो उससे क्या होता है ना कि आपको एक नोटिफिकेशन आ जाता है आपके इंस्ट्रूमेंट कंसोल में, और आपको एक बीप की साउंड भी आ जाती है, यानी ऑडियो अलर्ट भी मिल जाती है, जिससे आप अपना यानी ब्रेक है जल्दी से आप दबा सकते हैं। तो ये एक आपको फीचर देखने को यहाँ पे मिल जाती है। दूसरी फीचर जो आपको मिलती है ना गाइस, वो है रियर कॉलिजन वार्निंग। जब भी हम लोग ड्राइव करते हैं तो हमें पता नहीं चलता पीछे से कोई व्हीकल आ रही है, और पीछे वाले जो व्हीकल आती है उसे भी हमें पता नहीं चलता कि हमारी स्पीड क्या है। तो जब वो एकदम क्लोज आ जाती है ना, तो आपके हज़ार्ड सारे आपको ऑन हो जाते हैं, जिससे रियर वाले को पता चल जाता है कि हाँ भाई स्लो डाउन कर लें। थर्ड जो आपको फीचर मिलती है वो है ऑटोनोमस इमरजेंसी ब्रेकिंग। आप जब ड्राइव करते हैं ना गाइस, अचानक से कोई भी आ जाता है, यानी कोई व्हीकल आ जाती है या फिर कोई एनिमल आ जाती है, तो उसमें क्या होता है ना कि कोलिजन होने का यानी टकराने का डर है। लेकिन इसमें क्या होता है ना कि आपको एक नोटिफिकेशन में आ जाती है और ऑडियो अलर्ट के साथ, और एक ना इमरजेंसी ब्रेक भी लग जाता है, जिससे कि आप कोलिजन होने से यानी टकराने से आपकी जो व्हीकल है, आपकी जो car है, वो बच जाती है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है गाइस, मेरे को तो पर्सनली ये बहुत अच्छा फीचर लगता है। और फोर्थ में आती है गाइस ब्लाइंड स्पॉट डिटेक्शन। इसमें क्या होता है कि जैसे आपके लेफ्ट राइट से कोई व्हीकल जा रही है, तो आपको ना ORVM में आपको इंडिकेशन आ जाती है, जिससे कि आपको पता चल जाता है कि हाँ यानी कोई व्हीकल जा रही है तो मेरे को यानी लेन चेंज नहीं करना है, या अगर लेन भी चेंज करना है तो इंडिकेटर दे के करना है। फिफ्थ जो फीचर आती है वो है डोर ओपन अलर्ट। जब आप डोर ओपन करते हैं ना गाइस, तो उस वक्त भी आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन आ जाती है आपके इंस्ट्रूमेंट कंसोल में और विथ साउंड कि कोई व्हीकल आ रही है तो आप अपना डोर ओपन ना करें। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है गाइस, बच्चों लोग के लिए ना स्पेशली ये काफ़ी अच्छा फीचर है। सिक्स्थ जो फीचर मिलती है वो है रियर क्रॉस ट्रैफिक अलर्ट। इसमें क्या होता है गाइस, जैसे अपना अपना व्हीकल है उसको पार्किंग में लगा दिया, ठीक है। अब पार्किंग से जब आप निकाल रहे हैं तो पीछे से कोई व्हीकल आ रही है तो उसे पता नहीं चलता, कभी कभी ना ब्लाइंड स्पॉट हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो आपके सेंसर्स है ना वो काम करते हैं। आपके ORV में आपको नोटिफिकेशन आ जाती है कि पीछे से कोई व्हीकल आ रही है तो आप अभी ब्रेक लगा लीजिए और पीछे ना जाएं। और आपके ना जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है वहाँ पर भी आपको ना डिस्प्ले में दिख जाता है कैमरा के थ्रू कि पीछे कोई व्हीकल है तो आप ब्रेक्स लगा लीजिए वहाँ पर।
उसके बाद जो यहाँ पर आपको फीचर मिलते हैं ना गाइस, वो भी अच्छा खासा आपको फीचर देखने को मिल जाता है। मैं आगे चल के आपको बताऊँगा सब कुछ। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर कर देना गाइस। वो है लेन डिपार्चर वार्निंग। इसमें क्या है गाइस कि जैसे आप किसी यानी हाईवे में क्रूज़ कर रहे हैं और गलती से ना आपकी जो लेन है वो चेंज हो जा रही है, तो उसमें क्या होता है ना कि आपको एक असिस्ट मिल जाता है ड्राइव में कि आपकी लेन चेंज हो रही है तो आप वापस अपनी लेन में आ जाएँ। उसके बाद जो आपको फीचर मिलती है गाइस वो है लेन चेंज अलर्ट। इसमें क्या होता है कि जैसे आप जब लेन चेंज करते हैं तो आपको एक नोटिफिकेशन आ जाती है आपके वार्निंग यानी ORVM में कि व्हीकल एक आ रही है, तो आप देख के आप लेन चेंज करें, ठीक है, या फिर आप इंडिकेटर दे दें उसके बाद आप लेन चेंज करें। तो ये भी काफ़ी अच्छा यूज़फुल यहाँ पे आपको फीचर देखने को मिल जाता है। उसके बाद गाइस आपको हाई बीम असिस्ट भी देखने को मिल जाता है, सामने से कोई गाड़ी आती है तो वो आपको लो कर देती है। उसके बाद गाइस काफ़ी अच्छा फीचर आपको देखने को मिलता है, वो है ट्रैफिक साइन रिकॉग्नाइजेशन। जैसे क्या होता है ना, जब हम लोग हाईवे में क्रूज़ करते हैं तो बहुत सारे बोर्ड लगे रहते हैं कि हाँ आपको इतना स्पीड में चलना है, इतना स्पीड में आपको क्रूज़ करना है, तो वो ना डिटेक्ट कर लेती है और उसके बाद उसी स्पीड में आपको वहाँ पे क्रूज़ करने को देखने को मिल जाता है। तो ये सारे फीचर्स देखने को आपको मिलते हैं गाइस ADAS में। काफ़ी अच्छी फीचर आपको यहाँ पे देखने को मिल जा रहे हैं tataharrier और tatasafari में। और सेफ्टी वाइज तो काफ़ी tata ने ध्यान दिया है अपने ADAS में। तो ये थी गाइस वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। And thank you for watching guys. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए लव you guys.